हेलो बच्चों, class second subject Hindi grammar lesson third. Lesson third आपका थ्री क्या है? मात्राएं स्वरों के चिन्ह, सिंग ऑफ वावेल्स। अब देखिए, मात्राएं वह चिन्ह है जो वर्णों को लिखने के लिए बनाए गए हैं। अब यहाँ आपका कॉलम दिया हुआ है, पहले आपका कॉलम में स्वर, फिर मात्राएं, व्यंजन मात्रा के साथ, फिर शब्द। देखिए यहाँ छोटा है, इसकी कोई मात्रा नहीं होती है। का प्लस आ बराबर का हो गया कमल। बड़ा बड़ा आ की मात्रा, फिर इस तरह आपको यहाँ वर्ण दिए, स्वर दिए हुए हैं, उनकी मात्रा है और व्यंजन के साथ, ये तो स्वर है लेकिन ये व्यंजन के साथ मिला के, व्यंजन का व्यंजन को लिया गया है, मिला के यहाँ जो है सारे बनाया गया है। का, क, का, की, की, कु, कु, के, क्री, के, कै, को, कौ। अब इनसे शब्द क से कमल, फिर काला, किला, कील, कुआं, कूप, कृषक, केला, कै, कैसा, कोयला, कौवा। इस तरह आपका जो है ये वाक्य बन गया स्वर और व्यंजन को मिला के। यहाँ स्वर है, यहाँ व्यंजन है। स्वर जो है मात्रा, इसका दूसरा रूप मात्रा है और यहाँ ये व्यंजन में मिलकर यहाँ जो है ये एक शब्द बना रहा है और इसको जो है मिला के, दोनों को मिलाकर यहाँ पे शब्द बन गया। शब्द वर्णों की सहायता से हम शब्द बनाते हैं। प्रत्येक शब्द का अर्थ होता है। शब्द बनाने के लिए वर्णों का प्रयोग उचित स्थान पर किया जाता है। अगर उचित स्थान पे आप नहीं प्रयोग करते हैं तो उसका अर्थ गलत निकलेगा। अब देखिए यहाँ क प्लस म प्लस ल बराबर कमल, ये सही शब्द है। लेकिन अगर आप म प्लस क प्लस ला लिखेंगे तो मकल, जिसका कोई अर्थ नहीं निकलता है, ये गलत मेल है। सही मेल करके हम सही शब्द बना सकते हैं। इसी तरह म प्लस ह प्लस ल बराबर महल एक शब्द है, परंतु ल प्लस ह प्लस म ये लहम हो जाएगा, कोई शब्द कोई इसका अर्थ नहीं है। बच्चों, हमने जाना शब्द बनाने के लिए वर्णों का सही स्थान पर प्रयोग करना आवश्यक है, नहीं तो वो निरर्थक शब्द बनेंगे जिनका कोई भी अर्थ नहीं निकलता हो। वाक्य जिस प्रकार वर्णों का उचित स्थान पर प्रयोग कर सार्थक शब्द बनाते हैं, उसी प्रकार शब्दों को उचित स्थान पर प्रयोग करने से वाक्य बनते हैं। यहाँ तो जैसे आपने वर्ण को सही इस्तेमाल किया तो शब्द आपका बना, वैसे शब्द को सही इस्तेमाल करेंगे तो आपका वाक्य बनेगा। मैं खाना खाना मैं रहा हूँ खा, खाना मैं रहा हूँ खा, ये गलत प्रयोग है, इसलिए इसका गलत ये वाक्य सही नहीं बना है सेंटेंस। अगर हम इन शब्दों को एक जगह मिलाकर इसी क्रम में रखते हैं तो क्या यह वाक्य नहीं बनता? खाना मैं रहा हूँ खा, खाना मैं रहा हूँ खा, ये अलग अलग है, कॉमा लगा है इसमें, लेकिन यहाँ एक साथ मिला के है तब भी ये सब सही नहीं है। परंतु जब हम इन्हीं शब्दों को सही क्रम में लिखते हैं तो यह सार्थक वाक्य बनता, मैं खाना खा रहा हूँ। इसको बोलने से आपके भी समझ में सही से आएगा, मैं खाना खा रहा हूँ यानी मैं खाना खा रहा हूँ। अपनी बात कहने के लिए हम तरह तरह के वाक्यों का प्रयोग करते हैं, इन्हीं वाक्यों से भाषा बनती है। वर्ण से शब्द बने, शब्द से वाक्य और वाक्य से ही भाषा बनती है। अब देखिए हमने क्या सीखा अभी तक, स्वर तथा व्यंजनों के मेल से शब्द बनते हैं, स्वर से ही मात्राएं बनती हैं, शब्दों के सही मेल से सार्थक वाक्य बनते हैं, भाषा सही वाक्यों का मेल है। ये जो है अब हमारा आओ, अब देखिए आगे क्या है, आओ अभ्यास करें, सही मात्रा लगाकर शब्द बनाइए। अब यहाँ म ठ लिखाई लिखा है, यहाँ आगे आप मिठाई, आपका सही सब मिठाई, फिर ये डैश है खाली म ल है, यहाँ मलमल, यहाँ किताब, यहाँ इस तरह आप शब्द बनाकर जो है यहाँ लिखेंगे।